अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Friends Kitchen YouTube channel. तो आज friends Kitchen में बनने जा रही है बहुत ही टेस्टी और यमी सी vegetable shashlik की रेसिपी। तो vegetable shashlik की रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो vegetable shashlik बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में टू टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाए इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे टू टेबल स्पून और इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अदरक और लहसुन के पेस्ट को फ्राई करने के बाद हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्चें डाल देंगे। तीन से चार मेरे पास हरी मिर्चें थी, उन्हें मैंने इस तरह से बारीक काट लिया। इन्हें भी हम हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें फूल गोभी डाल देंगे एक कप, फ्राई करेंगे थोड़ा सा। इसके बाद हम इसमें एक कप मटर डाल देंगे, इन्हें भी फ्राई करेंगे। साथ ही हम इसमें एक कप गाजर डाल देंगे, मिक्स करेंगे। इन्हें मिक्स करने के बाद हम इसमें एक कप शिमला मिर्च का डाल देंगे। इसे मैंने इस तरह से काट लिया था, आप इसकी शेप देख सकते हैं। प्याज को और शिमला मिर्च को हम सेम साइज़ में काटेंगे, सेम शेप देंगे, मिक्स करेंगे और चार से पाँच मिनट तक हम इन्हें भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें स्पाइसेस डाल देंगे। हाफ़ टेबल स्पून मैंने पिसी हुई लाल मिर्चें डाल दी हैं। हाफ़ टेबल स्पून नमक डाल देंगे, मिक्स करेंगे। स्पाइसेस आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बना रही, इसलिए मैंने इसमें स्पाइसेस का इस्तेमाल कम किया है। मिक्स करेंगे और स्पाइसेस के साथ हम वेजिटेबल्स को भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें टू टेबल स्पून चीनी डाल देंगे, मिक्स करेंगे।
अच्छी तरह से हम चीनी को इसमें मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। फोर टेबल स्पून हम इसमें सिरका डाल देंगे। फोर टेबल स्पून हम इसमें सोया सॉस डाल देंगे। मिक्स करेंगे। अच्छी तरह से हम इन्हें सब्ज़ी में मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक कप के करीब मेरे पास है केचप, ये डाल देंगे। इससे जो हमारी vegetable shashlik है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मिक्स करेंगे। केचप shashlik का मेन इंग्रेडिएंट है। अगर आप vegetable shashlik बना रहे हैं या chickenshashlik बना रहे हैं तो केचप इसमें लाजमी जाएगी। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें फोर टू फाइव टेबल स्पून पानी डाल देंगे। मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। पानी को मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे हाफ कप प्याज। एक बड़ी साइज़ का प्याज था, उसे मैंने इस तरह से काट लिया। आप इसकी शेप देख सकते हैं। प्याज की और शिमला मिर्च की शेप जो है वो सेम होनी चाहिए। इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। तो प्याज को हमने मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम इसमें टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। Two tablespoon cornflour half cup पानी में मिक्स करेंगे और इसे हम पैन में डाल देंगे। इससे जो हमारी vegetable shashlik है वो बहुत ही थिक थिक सी बनेगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही मज़े की टेस्टी और यमी सी vegetable shashlik हमारी तैयार हो चुकी है। फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे हम डिश आउट कर देंगे। तो आपको हमारी आज की vegetable shashlik की रेसिपी कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।